अधा स्वागर सोग था सभी नेल्फा टेक के आज के यूट्यूब वीडियो पे तो यहाँ पर आप जो है मीटर कल लगा था एलेंटी का यह मीटर और और हम यहाँ पर चेक करेंगे कि जो है अगर अगर आप पर वन एच्पी का अगर मोटर चला आते हैं समय सेवल मोटर तो यह कितना यूनिट जो है खपत करता है तो अभी यह नया मीटर है तो आपको काफी आशानी से जारा केल्कुलेशन नहीं करना पड़ेगा तुरून पड़ा चल जाए कितना यूनिट के खर्च कर रहा है अभी मैचनेटीक सब बताता है कि कि मेचनेटीश के पास आया हुआ कि नहीं चैड़-चैड लिए तो यह सकते नहीं है यह नेटवर्क का बता रहा है 50-57 ndb का यह नेटवर्क है ठीक है यह सिगनल स्टेंड बता रहा है कि इतना सिगनल स्ट्रेंथ है उसके बाद यहां पर एरो गंटे में यहां पर 0.3 kwh यहां पर kilowatt hour यूज किया गया दो कर दो किया 308 मतलब हो गया 300 वाट एक दिन में इन होता है 1000 वाट तो थे यहां पर 0.3 kwh और kvah यहां पर 0.3 watt है मतलब कि 0.300 हो गया यह खपत हुआ एक दिन में जो कि एक उनित से कम है काफी फिर यहां पर सो करा है maximum demand के डवलू में maximum demand है 0.046 मतलब कि 40 watt मतलब कि यहां पर जो है maximum load यहां पर यूज किया गया है 40 watt यूज किया गया है कुछ बाल भी यूज किया गया था और मोबाइल चार्जर चार्ज किया थे तो उसका यूज करके टोटल जो है 40 watt maximum लोड गया है कभ यह maximum लोड गया है तो 25 एक को 22 यानि कल की डेट में यह यूज किया गया था यहां पर देट बताया जारा है maximum demand जो है कभ यूज किया गया था 25 तारिक को यह देट है 25 जनवरी 22 फिर कितना ताइम बता रहा है कितना वज़े जो है maximum लोड यहां पर यूज किया गया था तो 20 वज़े मंदब की रात के करीब जो है नौ 10 वज़े हो गया तो रात के 20 वज़े जो है यहां पर इसको यूज किया गया गया में यहां पर कि यहां पर la저 इंपी रभा दा रहा है फेज में है u यहां पर ग by do लूज करें है तो आप अपको वाट यूज देख सकते लोड कितना है अ गलट को क्तीप्लाइब की जिएगा तो तो यहां पर आपको फोरिज नहीं हो रहा है तो यह सबसे minimum load यहाँ पर लिया जा रहा है अब हम यहाँ पर जो है 1HP का समरसेवल मोटर उसे on करते हैं और देखते हैं कि कितना यहाँ यहाँ पर unit खपत हो रहा है तो चलिए on करते हैं कि इसमें जो भी वोल्ट यूज दिखाए दे रहा है तो इसमें 220 से 230 के बीच में यहाँ पर वोल्टेज है अब हम इसको जहाँ करते हैं तो जब ऑन करेंगे तो यह थोड़ा जर्क लोट लेता है तो देखिए यहाँ पर कितना आएगा जर्क लोट जर्क लोट दस तक चला जाता है दस एंपियर उसके बाद यहाँ पर दो एंपियर पर यह स्थिट हो जाता है कि इसको ज़्याद हम यूज नहीं करेंगे करेंग जो है दस से बीस सेकेंड में इसको बंद कर देंगे तो दो एंपियर के यहाँ पर करेंग है और 230 वोल्ट यहाँ पर बिजली है तो दोनों का मल्टिपलाइग कर दिए जितना वाट आगा वह यूज होगा लेकिन वह एक घंटा में होगा क्योंकि अभी हम यहाँ पर कफी कम देर जो है इसको यूज करेंगे तो फीर आपको प कि बढ़ागी तो आप इसको बंद करते हैं और आप देखते इसमें जो है कितना यूज किया गया है तो यह जो है और आप जाते हैं इसमें पहले था 0.3 यूनिट था आप देखते कितना यूज हुआ है पूस्ट बटन मूट में करें और नेटवर्क बता रहा है एरर 11 और आप यहाँ पर 0.4 आ गया मतलब कि 100 वाट यहाँ पर कि यूज हुआ है पहले था 0.3 अब है 0.4 kwh उसके बाद यू मैक्सिम्म लोड देखा जाया तो आपको क्यूंकि अभी कोई भी उपकरण नहीं था सिर्फ एक वन इंच्पी का मोटर चला है तो 0.4 जो है kwh यहाँ पर मीटर में रीडिंग बता रहा है टोटल और के भी अब देखते हैं मैक्सिम्म दिमांड जो है आज का देती हैं आप बता रहा है चबीस एक दोज़ाइस और नौबच के पचीस मिनट अभी का ताइम जब हम इसको इस एक्सपरिमेंट को कंड़क्ट कर रहे है और अभी जो वोल्टेज है अभी ग्वोल्टेज है संपेश और यहां पर यह अवंचे केasto को डाइटा था झाएस आं अपर 707 مरी पर 20 WoW हूआ है के ब्लुए ज्यादा यहां पफर खपत हुआ hammam यहां पर खफत हुआ है कि अब धिपन करता अब कितना देर उसको चलाते जतना ज्याद चला यह उतना ज्यादा फोगद लेगा एक पका मोटर है तो 1HP का मतलब हो गया 746W तो मतलब हो गया कि अगर आप जो है उसको एक घंटा तक चलाते तब जो है 746 वाट जो है वो कंज्यूम करेगा फिर वी जो है वोन यूनिट से वो कमी होता है अभी जो है यहाँ पर तुरा सा वीडियो में अपडेट करना है क्योंकि उससे में जो है जो है जो लोड था वो सही से नहीं सो किया था अपडेट नहीं हुआ था लेकिन अभी जो अपडेट हो चुका है तभी हम आपको दिखा रहते हैं जो लोड लिया था वो कितना था तो यूनित है वो सही है उसे में अपडेट हो गया था 400 वार्ट है जो कि पहले 300 था तो अभी 400 हुआ है तो 100 वार्ट का यहां पक्खपत लिया था और अभी हम लोड देखते जो मैक्सिमुम लोड गया है वो आज का देख है 26 अभी का टाइम बता रहा है वोल्टेज बता रहा है किलो वार्ट में तो यह है 0.066 पहले था 46 था अब है 0.66 मतलब की 66 वार्ट का यहां पर मैक्सिमुम लोड गया है